नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Classes. दोस्तों आज मैं आपके लिए rolling process के बारे में बताऊंगा। What is rolling, types of rolling mills and difference between hot rolling and cold rolling process. तो दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी सब्जेक्ट के अंदर rolling बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो आज के वीडियो में दोस्तों हम rolling के बारे में जानेंगे, rolling kya hai और कहाँ पे इसका उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जिनने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वह चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें, जिससे आने वाला लेटेस्ट वीडियो आपको मिल सके और आप अपने एग्जाम की अच्छे से प्रिपरेशन कर सकें। तो सबसे पहले दोस्तों rolling, rolling का मतलब क्या होता है? Rolling जो है एक मेटल फार्मिंग process है जिसका उपयोग करते हैं हम लार्ज सेक्शन को डिजायर शेप में बदलने के लिए। मीन्स जो rolling है, rolling is a metal forming process which use to converting large section of metal into desired shape. Means बहुत बड़ी बड़ी जो सेक्शन होती है रॉ मटेरियल के फॉर्म में मेटल इनगोट्स होता है, उसको स्मॉल सेक्शन या एक रिक्वायर्ड शेप में परिवर्तित करने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? Rolling का। It is used for making of sheet. जैसे कि आपने देखा मेटल की सीट, जैसे टिन, टीन की सीट होती है, तो सीट बनाने के लिए, प्लेट्स बनाने के लिए, आई सेक्शन बनाने के लिए, बार्स एंड रेल्स इत्यादि बनाने में rolling जो process होती है इसका महत्वपूर्ण रोल होता है। मीन्स पतली कोई थिन स्ट्रैप बनाना है मेटल की, कोई प्लेट्स बनाना है, कोई टीन की सीट बनाना है, तो हम क्या करते हैं? Rolling प्रक्रिया का उपयोग करते हैं। ठीक, in rolling process metal is compressed. जो rolling प्रक्रिया होती है, rolling process के अंदर मेटल जो है वो कंप्रेस होता है जब यह पास होता है दो घूमते हुए रोलर के बीच से। तो इससे क्या होता है, इसका जो क्रॉस सेक्शन एरिया है वो कम हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं? Rolling process. तो मीन्स जैसे कि आपको डायग्राम में एक मेटल इनगोट है, मीन्स वर्क पीस है जिसको हमको रोल्ड करना है, और दो हमारे अपोजिट डायरेक्शन में घूमते हुए रोलर्स हैं। तो यहाँ से जब हम फीड देंगे तो जब ये दो रोलर के बीच से हमारा मेटल इनगोट्स या वर्क पीस पास होगा तो इसकी जो थिकनेस है वो रिड्यूस होती जाएगी। थिकनेस क्योंकि ये कंप्रेस हो जाएगा, रोल्ड हो जाएगा। तो ये हम किस में करते हैं? Rolling में। अब आपने देखा होगा कि जो टेरेस वगैरह होते हैं, टीन की सीट से कुछ मकान वगैरह पर भी सीट होती है, वर्कशॉप हो गया उस पर भी टीन की सीट होती है। तो जो यह सीट्स हैं ये rolling एंड प्रेस वर्किंग के थ्रू ही बनाई जाती हैं। ओके, Next, types of rolling mills. जो दोस्तों Rolling Mills होती हैं वो कितने प्रकार की होती हैं? Two high rolling mill, three high rolling mill, four high rolling mill, cluster mill and universal rolling mill. तो दोस्तों ये हमारी फाइव टाइप्स की जो हैं Rolling Mills होती हैं जो कि इंडस्ट्री में उपयोग की जाती हैं। तो इसमें इंडस्ट्री में उपयोग की जाती हैं। तो इसमें जो टू हाई Rolling Mills होती है, जिसमें कि आपको डायग्राम में दिख रहा है कि डायग्राम जो है इसमें हमारे दो रोलर्स हैं, इसके बीच में से क्या हो रहा है, मेटल इनगोट है जो कि पास हो रहा है। तो मेटल इनगोट, मेटल इनगोट पास होता है तो इसमें क्या होते हैं, जहां पर टू रोटेटिंग रोल्स होते हैं उसको हम टू हाई Rolling Mills बोलते हैं। तो ये जो हमारी दो रोलर्स हैं इसके बीच से जो इनगोट है वो पास हो रहा है, तो इसको हम क्रॉस सेक्शन एरिया को रिड्यूस कर रहे हैं, तो जिसको हम बोलते हैं टू हाई Rolling Mills. इसके बाद थ्री हाई Rolling Mills होता है। तो थ्री हाई Rolling Mills में हमारे तीन रोल्स होते हैं, जैसे कि आपको डायग्राम में दिख रहा है थ्री हाई Rolling Mills, इसमें हमारे तीन रोल हैं। The upper and the bottom roll rotates in the same direction, means upper and bottom जो रोल्स होता है रोटेट्स होता है एक इसमें सेम डायरेक्शंस में, एंड मिडिल रोल होता है रोटेट होता है एक इसमें अपोजिट डायरेक्शन में। जैसे कि आपको डायग्राम में दिख रहा है जो बीच का रोल्स है ये अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है और जो टॉप का और बॉटम का रोल है ये हमारा सेम डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है। इसका उपयोग होता है rolling of two continuous passes in a rolling sequence without reversing the drivers. Means इसको हमारा एक बार इधर से पास होगा पहला पास, फिर दूसरा रिटर्न होके सेकंड यहाँ से पास होगा। तो इसमें तीन रोल से मिलके बनी होती है three high rolling mills, and इसमें टू पास में हमारा वर्क पीस है, इसको हम रोल्ड करते हैं। इसके बाद फोर हाई Rolling Mills, जैसे कि आपको नेक्स्ट जो डायग्राम है इसमें फोर हाई Rolling Mills है। फोर हाई Rolling Mills में क्या होता है, दो हमारे बैकअप रोल होते हैं। Four high rolling mills consist of four rolls, जिसमें दो बैकअप रोल होते हैं और दो हमारे वर्किंग या वर्किंग रोल्स होते हैं। तो मीन्स बैकअप रोल का जो डाया है वो बड़ा है एंड वर्किंग रोल का जो डाया है वो हमारा छोटा है। तो ये हमारा फोर हाई रोलर मिल्स होती है जिसके अंदर चार रोल्स होते हैं, ठीक है। इसका भी हमारा Rolling प्रक्रिया में उपयोग किया जाता है। इसके बाद cluster mill and universal rolling mills. तो क्लस्टर में जैसे कि आपको क्लस्टर मिल का डायग्राम है जो ये लेफ्ट साइड में दिया हुआ है, तो क्लस्टर मिल में हमारे क्या है, बैकअप रोल्स हैं एंड हमारे जो वर्किंग रोल्स हैं वो हमारे छोटे हुए। इसके बाद backup roll and supporting rolls means तो क्लस्टर इसमें हमारे सिक्स रोल्स आपको दिखाई दे रहे हैं। तो जैसे हमको स्लैब करना है, कोई स्ट्रक्चरल सेक्शन की rolling करना है या कोई स्ट्रैप्स की rolling करना है, तो हम क्लस्टर मिल्स को यूज करते हैं। इसके बाद जो यूनिवर्सल rolling Mills होती है, यूनिवर्सल rolling Mills का जैसे कि एच सेक्शन बनाना, एच सेक्शन, एच मतलब आपने देखा होगा कि जो हमारे पहले जो बिल्डिंग्स वगैरह होती हैं, हमारे जो हैवी व्हीकल्स होते हैं, तो उसके नीचे जो एंगल्स होता है वो किस शेप में होता है, एच शेप में होता है, एच शेप या एल शेप। इसी तरह हमारे जो गाटर होते थे, जो मकान वगैरह बनाने में पहले कंस्ट्रक्शन में जो हम पत्थर से बनाते थे इसकी, तो उसमें हमारे क्या है, लोहे के जो एंगल्स डलते हैं जिसको हम गाटर बोलते हैं नॉर्मली, तो ये हमारे किस शेप में होते हैं, एच शेप में होते हैं। तो इस तरह के जो पार्ट्स होते हैं इसको हम यूनिवर्सल rolling मिल की सहायता से बनाते हैं। ओके, तो यूनिवर्सल rolling मिल में क्या होता है, दो वर्टिकल रोल होते हैं एंड दो हॉरिजॉन्टल रोल होते हैं। जैसे कि आपको डायग्राम में दिख रहा है एस शेप की rolling हो रही है जिसमें दो वर्टिकल रोल हैं और दो हमारे हॉरिजॉन्टल रोल्स होते हैं। ठीक, अब दोस्तों difference between hot rolling and cold rolling process. तो hot and cold rolling process question बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि अक्सर एग्जाम में डिफरेंस पूछा जाता है। तो Cold rolling का मतलब होता है जब हम मटेरियल को रोल करते हैं जिसका तापमान रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर से कम होता है। Means when the material to be rolled is below its recrystallization temperature. जब मटेरियल को रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर से कम ताप पे rolling की जाती है तो उसको हम बोलते हैं cold rolling process. And when the material to be rolled is above its recrystallization temperature, जब मटेरियल को गर्म करके उसके रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर से ज़्यादा हीट करके यदि हम rolling करते हैं तो उसको बोलते हैं Hot rolling process. जो Cold rolling प्रक्रिया होती है इसमें जो हमारे रोल रेडियस है ये कम होता है, रोल्स का जो रेडियस है ये क्या होता है, कम होता है, लेकिन Hot rolling process में रेडियस लार्ज होता है कोल्ड की अपेक्षा। तो the hot rolling process the roll radius is large and cold rolling process roll radius is small. ठीक, थर्ड नंबर है very thin section can be made as in case of aluminium foils. जैसे कि एल्यूमिनियम की आपने फॉइल्स देखी हुई है, very thin section.
एल्यूमिनियम फॉइल्स का मतलब है कि जब हम कहीं भी खाना पैक कराते हैं तो जो रोटी वगैरह होती है उसको वो फोल्ड करके एल्यूमिनियम की फॉइल में रखते हैं तो बहुत ही थिन होती है, वो पतली होती है। तो 0.02 mm की जो है इसको हम Cold rolling से बनाते हैं, ठीक है। Very thin section can be made, मतलब बहुत ही पतली सेक्शन को हम Cold rolling से बना सकते हैं। Very thin section less than 1.25 mm, इसमें 1.25 mm are not obtained by hot rolling, means इसमें 1.25 mm से पतली सेक्शन को हम Hot rolling प्रक्रिया से नहीं बना सकते हैं, ओके, लेकिन Cold rolling से बनाया जा सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों, the heavy reduction area is not possible. जब हम कोल्ड वर्किंग की बात करते हैं तो कोल्ड वर्किंग में हैवी रिडक्शन एरिया संभव नहीं होता है क्योंकि मशीन पर बहुत ज़्यादा लोड पड़ेगा। तो आप सोचो कि हर बार में हमारा बहुत ज़्यादा डिफॉर्मेशन हो, क्योंकि हम मेटल्स की बात कर रहे हैं तो इतना डिफॉर्मेशन कोल्ड वर्किंग में तो संभव नहीं है। लेकिन जब हार्ड वर्किंग की बात करते हैं तो हार्ड वर्किंग में मीन्स जब हमारा स्पेसिमेन वर्क पीस या वो रिक्रिस्टलाइजेशन तापमान पे होगा, टेम्परेचर पे होगा, तो इसमें heavy reduction area of the work piece can be obtained. Means hard rolling में हम बहुत ज़्यादा रिडक्शन भी कर सकते हैं, ठीक। लास्ट दोस्तों इसमें cold rolling increased hardness, generates cracks and reduce ductility. जब हम Cold rolling करते हैं तो इसमें हमारी जो हार्डनेस है वो तो बढ़ जाती है, हार्डनेस इंक्रीज होती है, लेकिन इसके अंदर क्रैक्स आ सकते हैं, क्योंकि हम ठंडे पे काम कर रहे हैं तो क्रैक्स आ सकते हैं और इसकी जो तन्यता होती है वो भी कम हो जाती है। लेकिन Hot rolling जो process होती है, Hot rolling process में क्या होता है, Hot rolling में रिफाइंड ग्रेन साइज, जब हम किसी भी मेटल्स को गर्म करते हैं, हीट करते हैं, तो जो उसके ग्रेन्स होते हैं, ग्रेन्स का मतलब जैसे कोर ग्रेन्स हैं, फाइन ग्रेन्स हैं, वेरी फाइन ग्रेन्स हैं, तो इसके जो ग्रेन्स की साइज होती है वो रिफाइन हो जाती है Hot rolling में। एंड रिमूव बिलो होल्स, अब इसके अंदर यदि कहीं भी पोरोसिटी है या कोई बिलो होल्स हैं तो जब इसकी Rolling होगी गर्म करके तो ये भी हमारे क्या हो जाएंगे, रिमूव हो जाएंगे। इसके बाद इंक्रीज टफनेस, मीन्स हम टफनेस जो होती है, टफनेस हमारी इंप्रूव हो जाती है किसमें, Hot rolling process में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हमने Rolling के बारे में लगभग सभी डिस्कस किया है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। Thank you.